हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ यस, आज के दिन भी एक एक्स्ट्रा वीडियो, लर्निंग वाला वीडियो इस चैनल के ऊपर आने वाला है। सो ज़रूर रिमाइंडर सेट करके रख लेना। अभी दो तीन घंटे के बाद ही अपलोड हो जाएगा, मिस मत करना गलती से भी, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए फिलहाल तो इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि डेली बेसिस के ऊपर कोई ना कोई शेयर में तेज़ी आती है, कोई ना कोई शेयर में गिरावट आती है। बट कुछ शेयर ऐसे होते हैं दोस्तों कुछ ज़्यादा ही गिर जाते हैं, ज़बरदस्त CRASH हम लोगों को उनमें देखने को यहाँ पे मिल जाता है, राइट। एंड जैसे कि मैं हमेशा आप लोगों को यहाँ पे सिखा चुका हूँ, क्या सिखा चुका हूँ कि कोई भी शेयर में अगर गिरावट होती है तो उस गिरावट के पीछे का रीज़न आपको आइडेंटिफाई करना यहाँ पे आना चाहिए, वरना शेयर मार्केट में टिकना मुश्किल हो जाएगा। और इसी से रिलेटेड मैंने अलग-अलग टाइप के जो मेरे स्टाइल के जो वीडियोज़ है वो उस हिसाब से भी मैंने आप लोगों को सिखाया था। मतलब कि गिरावट के पीछे का रीज़न अगर आपको आइडेंटिफाई करना है तो चेक कीजिए कि क्या वो इंटरनल रीज़न है या फिर एक्सटर्नल रीज़न है। दोस्तों थोड़ी सी कुछ चीज़ें मैं आपके ध्यान में लाना यहाँ पे ज़रूर चाहूँगा कि आप सभी लोगों को पता है कि SMKC ये जो चैनल है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, राइट। जो भी चीज़ें मैं आपको सिखाता हूँ, राइट, मेरा finance का बैकग्राउंड है इसलिए ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को सिखा पा रहा हूँ। एंड आपको पता ही है कि बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल Scam भी यहाँ पे होते रहते हैं, यूट्यूब के ऊपर भी होते हैं। सो जो मेरे वीडियोस होते हैं उसी चीज़ को कॉपी करके आपको कोर्सेज बनाकर बेचने की कोशिश यहाँ पे की जा रही है बहुत सारे लोगों के द्वारा, राइट। सो संभल कर रहना, मैं अगेन कह रहा हूँ ये सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी पैसा कोर्सेज की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इन चीज़ों को रेगुलरली फॉलो करोगे तो भी मोर देन इनफ है। एंड मज़ेदार बात दोस्तों ये है कि आप सभी लोगों को याद है कि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर मेरे इस चैनल को देखते हैं, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, थोड़े से आपको आसान भाषा में, राइट, जो finance की दुनिया में जो टफ चीज़ें हैं उसको मैं आसान भाषा में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ, तो इसलिए मैं उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करता हूँ। जैसे कि अगर मैं बात करूँ ना, तो ये जो इंटरनल एंड एक्सटर्नल की जो मैं बात करता हूँ ना दोस्तों, ऐसा finance में कोई टर्म है ही नहीं, राइट। ये मैं आपके आसान तरीके से आपको समझ में आना चाहिए, इसलिए मैं रिटेल इन्वेस्टर को बताता हूँ कि कोई भी शेयर अगर गिर जाए ना तो उसके पीछे का रीज़न आइदर इंटरनल रीज़न मतलब इशू हो सकता है या फिर एक्सटर्नली, राइट। बट finance की दुनिया में ऐसा कोई शब्द नहीं है। एंड जो वीडियोस को कॉपी करते हैं आप सभी लोगों को पता है, एंड कोर्सेज बेचते हैं, तो उन्होंने भी ये चीज़ों को कॉपी कर दिया कि इंटरनल एंड एक्सटर्नल करके, ठीक है। ये तो, ये तो SMKC वाली टेक्निक है, तो ये भी पता चल जाता है कि इन चीज़ों को कॉपी करके आपको कोर्सेज बेच रहे। अगर आपको जेन्युइनली पढ़ना है कि इंटरनल एंड एक्सटर्नल रीज़न, तो दोस्तों finance के वर्ड में इसको इन शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। कौन सा? Systematic risk and unsystematic risk करके। अभी जिन्होंने ये finance की दुनिया पढ़ी नहीं है, राइट, एंड जिन्होंने मेरे वीडियोस को कॉपी किया उन्होंने भी शुरू कर दिया इंटरनल रीजन वर्सेस एक्सटर्नल करके, राइट। तो इंटरनल और एक्सटर्नल ऐसे कोई चीज़ नहीं है।
Systematic risk and unsystematic risk होती है। बट ये बहुत ही मतलब क्लमजी लगता है समझने के लिए भी, सिस्टमेटिक एंड अनसिस्टमेटिक। देखिए सिस्टमेटिक रिस्क मतलब क्या, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल बताया गया कि इन्फ्लेशन मतलब external issue, and unsystematic risk मतलब दोस्तों इसको यहाँ पे बताया जाता है, जैसे कि एग्जांपल देख सकते हो, अनसिस्टमेटिक रिस्क का कुछ एग्जांपल है कि कंपनी के एम्प्लॉय स्ट्राइक करना शुरू कर दिए हैं। अभी स्ट्राइक या फिर आप बोल सकते हैं कि कुछ मैनिपुलेशंस करना शुरू कर दिए, राइट, इसको बोलते हैं इंटरनल इशू, राइट। बट अभी ये सिस्टमेटिक एंड अनसिस्टमेटिक समझना थोड़ा बिगिनर के लिए डिफिकल्ट होता है, इसलिए मैंने आप लोगों को ये इंटरनल एक्सटर्नल यहाँ पे बताया। बट finance के बुक्स में अगर आप जाओगे तो इस प्रकार की कोई चीज़ें लिखी नहीं है, राइट। तो जो स्कैमर्स है जो कॉपी करते हैं चीज़ों को, तो उन्होंने ये भी चीज़ें उठा ली, राइट। तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि कहाँ कहाँ से SMKC की चीज़ें यहाँ पे उठाई जाती है। सो अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, किधर भी पैसे पेड मत करना, ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट मैंने सिखा के रखी हुई है, फाइन। सो ये सारी चीज़ें मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जब भी कोई भी शेयर गिरता है तो ये हमेशा मैंने आप लोगों को सिखाया कि इसको चेक करिए, ठीक है। एंड आज की जो ये गिरावट देखने को मिल रही है दोस्तों, बड़ी गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है, एंड वो गिरावट दोस्तों इंटरनल इशू के चलते देखने को मिल रही है, ठीक है। एंड यहाँ पे खबर क्या है दोस्तों, तो ईडी, राइट। अभी ईडी अगर हम लोग बात करें तो ये नाम कोई नया नहीं रहा। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ईडी की रेड हम लोग को कंपनी, उनके प्रीमाइसेस, प्रमोटर्स जो रहते हैं उनके प्रीमाइसेस के ऊपर होते हुए देखने को मिल रही है, कंपनी के हेड ऑफिस के ऊपर होते हुए देखने को मिल रही है, राइट। देखिए हम लोग ये नहीं बोल रहे कि कंपनी के ऊपर आरोप लग, मतलब आरोप सिद्ध हुआ है करके, आरोप लगाया है करके, ठीक है। बट आपको पता है मार्केट बहुत फास्ट होता है, इस प्रकार की जो खबरें आती है बाजार उनको मतलब वेलकम तो बिल्कुल भी नहीं करता है। एंड इसी चीज़ के चलते आज के दिन देख सकते हो दोस्तों जो स्टॉक है वो 12% हम लोग को CRASH होते हुए देखने को मिला है, बारह सवा बारह परसेंट चाहो तो आप बोल सकते हैं। एंड ये स्टॉक की अगर मैं बात करूँ तो कई टाइम से ये नीचे ही चल रहा था। आप देख रहे हो यहाँ पे, ये देखिए 200 के ऊपर चलता था, बीच में ज़बरदस्त गिरा था। सो ऑलरेडी ये बहुत नीचे था। एंड आज के दिन की अगर हम लोग बात करें इस खबर के चलते कि ईडी इनके ऑफिसेस की तलाश कर रही है, तो इसके चलते और ज़बरदस्त गिरावट हुई है। कंपनी कौन सी है? manapuram finance. यस दोस्तों, अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो तो manapuram finance से रिलेटेड ऑलरेडी मैंने मल्टीपल टाइम आपको बताया है। इस, इनके बीच में एक बार नंबर भी इतने खतरनाक आए थे, खतरनाक मतलब बहुत ही पुअर नंबर देखने को यहाँ पे मिले थे। तब तक तो हम लोग कह ही चुके थे कि ये जोरदार नीचे गिरेगा, एंड तभी तो 200 पे था। देन बाद में हम लोग को ये सिंगल डिजिट में आते हुए देखने को मिला था। आप चेक कर सकते हो, ये देखिए बीच में सिंगल नहीं, माफ कीजिएगा, डबल डिजिट में आते हुए देखने को मिला था। सो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि कंपनी से रिलेटेड जो अभी खबरें सामने आ रही है वो अभी आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा कि ईडी ऑन वेनसडे, आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, क्या कर रहे हैं, कंडक्ट कर रहे searches at a multiple premises link to a NBFC company जिसका नाम है manapuram finance in Kerala. And इसी चीज़ के चलते मतलब आरोप क्या है तो बताया जा रहा है कि मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन चल रहा है करके, राइट। मैं अगेन कह रहा हूँ कि इन्वेस्टिगेशन इसको बोला जाता है। अभी इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्टिंग दो, दो ही होती है कि सही है या फिर गलत है करके, राइट। बट आपको पता है बाजार को क्या पसंद नहीं होता है, यस, अनसर्टेनिटी बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि ठीक है बाद में आप सही हो गलत हो वो बाद में बात देखा जाएगा, बट ये इन्वेस्टिगेशन में एक बार मैटर चला गया तो कब तक इसका आउटकम निकल कर आएगा, बहुत टाइम लगता है, आप सभी लोगों को पता है, एंड क्वेश्चन मार्क रेज हो जाता है। तो इसलिए कंपनी अगर क्लीन होगी तो जल्द से जल्द इसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेगी, वरना देखा गया तो कंपनी का रेपुटेशन खराब होता है, शेयर का रेपुटेशन खराब होता है, राइट। सो ये चीज़ें अभी हम लोग को आने वाले समय में यहाँ पे देखनी है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो और क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें, मतलब आरोप क्या लगे हैं, ठीक है, मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे चला है, तो क्या-क्या एविडेंस यहाँ पे कलेक्ट किए जा रहे हैं। तो एलिगेशन ये है कि कंपनी ने पब्लिक के ओर से डिपॉजिट्स यहाँ पे कलेक्ट किए डेढ़ सौ करोड़ के आसपास, ठीक है। एंड ये सारी चीज़ें करने के लिए दोस्तों ये कंपनी को परमिशन लेनी पड़ती है आरबीआई के ओर से। सो आरबीआई के जो रूल्स है उसका भी उन्होंने कॉन्ट्रावेंशन किया है, मतलब तोड़ा है करके, राइट। जो गाइडलाइंस प्रोवाइड की जाती है वो भी उन्होंने फॉलो नहीं की है। मतलब बेसिकली आसान भाषा में बोल दूँ, इलीगली वैसे डेढ़ सौ करोड़ उन्होंने पब्लिक से डिपॉजिट्स कलेक्ट किए हैं। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये आरोप उनके ऊपर फिलहाल तो लगाए जा रहे हैं। एंड ये आरोप की भी अगर मैं बात करूँ तो ऑब्वियसली रिपोर्ट के जरिए बताया जा रहा है, क्योंकि अभी तो सिर्फ सर्चेज चालू है। हाँ, एक बात पक्की पता चल गई है कि मणप्पुरम ये जो कंपनी है, ठीक है, उन्होंने ये एक्सेप्ट किया है कि यस उनके ऑफिसेज पे ईडी की रेड हुई है, प्रमोटर के जो भी प्रीमाइसेस है वहाँ पर भी रेड हुई है, वरना कुछ कंपनी ये भी एक्सेप्ट नहीं करते, बोलते हैं रेगुलर चेकअप है करके, राइट। ईडी थोड़ी रेगुलर चेकअप करने आ जाता है, ठीक है। तो ये एक बात उन्होंने यहाँ पे एक्सेप्ट ज़रूर की है। देन अगर हम लोग बात करें और क्या क्या समझ में आता है, इनके चार प्रीमाइसेस है दोस्तों, वहाँ पे फिलहाल तो इन्वेस्टिगेशन चालू है, तलाश जारी है, रेड हो रही है, इंक्लूडिंग उनका जो हेडक्वार्टर है त्रिशूर, वहाँ पे भी हम लोग को सर्चेस देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड प्रमोटर के भी जो प्रीमाइसेस है, राइट, वहाँ पर भी सर्चेस यहाँ पे जारी है। सो बहुत ही तगड़ा सर्च यहाँ पे चल रहा है, मतलब कुछ ना कुछ तो ज़बरदस्त यहाँ पे इनको कोई तो खबर यहाँ पे मिली होगी, इसी चीज़ के चलते चीज़ें यहाँ पे चल रही है। सो ठीक है, अभी देखना पड़ेगा अलग-अलग। अभी अगर हम लोग एजेंसी की बात करें तो अलग-अलग ट्रांजैक्शन डॉक्यूमेंट्स उनको यहाँ पे क्या करने पड़ेंगे, स्टेटमेंट मतलब कलेक्शन करना यहाँ पे पड़ेगा। एंड इसके चलते जो भी आउटकम आएगा वो हम लोग को कुछ दिनों के बाद यहाँ पे पता चल जाएगा। सो आउटकम क्या निकल कर आएगा वो तो देखने वाली बात है, बट तब तक के लिए हम कह सकते हैं कि manapuram finance की जो हालत है वो बहुत ही गंभीर हम लोग को देखने को मिल सकती है। अभी ये कितना गिरा है, बारह सवा बारह परसेंट गिरा है। मान लीजिए अगर भविष्य में हम लोग इसको ज़्यादा ट्रैक नहीं करते, बट मान लीजिए कि भविष्य में एक हफ्ते के बाद अगर सडनली इसमें तेज़ी आ जाती है तो माइट भी ईडी से रिलेटेड ही कोई खबर हो सकती है, राइट। या फिर अगर और ज़बरदस्त गिरावट होती है, सेम चीज़ ईडी से रिलेटेड ही नेगेटिव खबर हो सकती है। सो, अगर इस कंपनी को अगर कोई ट्रैक करता है तो इसके लिए अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें यही है ईडी से रिलेटेड, क्योंकि ये इंटरनल इशू है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया। इसका जो कॉम्पिटिटर है उसके लिए तो कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं है। इनफैक्ट कॉम्पिटिटर के लिए तो अच्छी बात है, गोल्ड लोन प्रोवाइड करने वाला। कॉम्पिटिटर कौन है वो भी हम सभी लोगों को पता ही है।
Yes, Muthoot finance. So definitely हम लोग कह सकते हैं कि मुथूट finance जो ये भी तो गोल्ड लोन में ही काम करते हैं, एनबीएफसी की अगर हम लोग सोनली एनबीएफसी की अगर हम लोग बात करें तो, राइट। सो इस चीज़ के चलते मुथ-, अगर manapuram finance से रिलेटेड अगर कुछ रेड फ्लैग्स अगर रेज हुए, अ, इन्वेस्टिगेशन में, तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा मुथूट finance का ही होगा करके, क्योंकि कंपटीशन का पतन होना ये दूसरे कॉम्पिटिटर के लिए अच्छा माना यहाँ पे जाता है। सो ये पॉइंट भी पता होना चाहिए। फंडामेंटल्स की बात करें तो ऑलरेडी मैंने आप लोगों को, अ, manapuram finance से रिलेटेड बताया, इनके नंबर्स भी इतने कुछ खास यहाँ पे होते नहीं थे, राइट। आप चाहो तो मेरे पुराने वीडियोस भी देख सकते हो, दो ढाई साल कि अगर मैं पूरा ए-, एक बार इनके नंबर्स को भी मैंने कवर किया था, बहुत ही पुअर नंबर देखने को मिले थे एंड जोरदार CRASH हम लोग को स्टॉक होते हुए देखने को मिला था। तब से लेके अभी तक अगर हम लोग बात करें तो इस स्टॉक को ज़्यादा कभी हम लोगों ने कवर किया ही नहीं है। एंड रिटर्न्स के मामले में भी अगर देखा जाए तो मुथूट एंड मणप्पुरम, ठीक है। सो शॉर्ट टर्म में, अ, कितना परफॉर्मेंस है 3 महीने का, तो आप देख सकते हो। देन अगेन शॉर्ट टर्म 6 महीने का परफॉर्मेंस क्या है, तो देखिए शॉर्ट टर्म में देखिए मुथूट finance 8% नीचे, मणप्पुरम छः साढ़े छः परसेंट नीचे। एक साल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि मणप्पुरम ने चलो 1% दिया है, मुथूट ने तो 15% का नुकसान किया है। शॉर्ट टर्म की बात है, बट जैसे हम लोग लॉन्ग टर्म में चीज़ें लेकर आते हैं कहानी पलट जाती है। 5 साल में 7% का नेगेटिव रिटर्न, मतलब कुछ भी नहीं, शेयर होल्डर का जो पैसा है वो बर्बाद कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया। एंड मुथूट finance की बात करें तो जो टारगेट होता है इनका कि एटलीस्ट पैसा डबल होना चाहिए, तो इन्होंने डबल से भी ज़्यादा कमा कर दिया। एंड डोंट फॉरगेट कि टॉप लेवल से कंपनी ये भी 30-40% डाउन है, ठीक है। सो ये भी एक पॉइंट हम लोग को समझ में एंड सीखने को यहाँ पे आना चाहिए। क्या लर्निंग लेसन मिल जाता है कि अगर आप अच्छे शेयर में निवेश भी कर लेते हो एंड उसमें ज़्यादा टाइम देते हो तो फिर आप लोगों को अच्छे खासे रिटर्न्स मिलते हैं। अगर आप अच्छे कंपनी में जाओगे एंड अगर शॉर्ट टर्म में रहोगे तो शॉर्ट टर्म में ज़्यादा पैसा बनता नहीं। आप देख सकते हो किस प्रकार से हम लोग को नेगेटिव रिटर्न्स ही देखने को मिल जाते हैं। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।